उरी आर्मी बेस पर हुए आतंकी हमले के बाद से ही गुस्से में है पूरा देश इस हमले में मारे गई शहीदों का बदला लेने की मांग तेज हो गई है वही पीम मोधी ने देश को भरोसा दिलाया है कि हमला करने वालों को बक्षा नहीं चाहेगा इस गम और गुस्से में योग गुरु बावा राम देव भी शरीक है उरी हमले की कड़े निंदा करते हुए राम देव ने पाकिस्तान के आतंकी ठिकानों पर हमला करने की वकालत की है उन्होंने कहा कि अब देश में अहिंसा के साथ विरत्व की बात भी करनी होगी मोधी जी को बुद्ध और युद्ध दोनों का समनवय करना होगा वही बीजेपी मास सचीव राम माधव ने कहा कि अगर कोई आपका एक दांतु खाड़े तो उसका पूरा जबडा तोड़ दो दोसरी तरफ इस हमले के बाद मोधी सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है आरजेडिय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने कहा है कि नरेंदर मोधी की लापरवाही से हमारे जवान मारे जा रहे है और जम्मू कश्मीर हमारे हाथ से निकलता जा रहा है अब पूर पाकिस्तान अपनी हरकतों से बास नहीं आ रहा है लगातार एक के बाद एक हमले पाकिस्तान की तरफ से हो रहे हैं ऐसे में जरूरत है कि भारत को अपनी पाकिस्तान नीती पर विचार करना चाहिए देख तरी की जीबी लाइव झाहिए